बॉलीवुड अभिनेत्री sridevi की अस्थियां आज हरिद्वार की गंगा नदी में विसर्जित की गईं। अस्थि विसर्जन के लिए दिवंगत अभिनेत्री के पति boney kapoor, देवर अनिल कपूर और राजनेता अमर सिंह और करीबी दोस्त मनीष मल्होत्रा हरिद्वार पहुंचे थे। विसर्जन से पहले पूजा करते वक्त boney kapoor कई बार फफक फफक कर रोते हुए नजर भी आए। अपनी पत्नी sridevi को हरिद्वार में आखिरी विदाई देते वक्त बोनी के आंसू थम नहीं रहे थे। पूजा की पूरी प्रक्रिया के दौरान कई बार boney kapoor की आंखें नम हुईं। अस्थि विसर्जन के दौरान boney kapoor के भाई अनिल कपूर उनके साथ नजर आए। जब जब बोनी का हौसला डगमगाया, अनिल ने उन्हें दोबारा सहारा देते हुए नजर आए। गौरतलब है कि हरिद्वार से पहले sridevi की अस्थियों का कुछ अंश रामेश्वरम में भी विसर्जित किया गया था। आपको बता दें कि हरिद्वार धार्मिक स्थलों में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिससे लोग देश विदेश से हरिद्वार में अपनी अस्थियां विसर्जन करने के लिए आते हैं। आपको बता दें कि sridevi की अस्थियों को गंगा में प्रवाहित करते वक्त उनके देवर और कई फिल्मों के साथ काम करने वाले अभिनेता अनिल कपूर भी दुखी नजर आए। उनका चेहरा उनके मन के दुख को बयान कर रहा था। आपको बता दें कि ये सारा कर्मकांड हरिद्वार के वी I P घाट पर किया गया था। इस दौरान वहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए गए थे। पुरोहित का कहना था कि कपूर परिवार बहुत समय से हरिद्वार से जुड़ा हुआ है। परिवार के और भी लोगों का अस्थि विसर्जन यहां किया जा चुका है। गौरतलब है कि बीते चौबीस फरवरी को दुबई के एक होटल में बाथ टब में डूबने की वजह से sridevi का निधन हो गया था, जिसके बाद अट्ठाईस फरवरी को राजकीय सम्मान के साथ उनका मुंबई में अंतिम संस्कार किया गया। sridevi के अंतिम दर्शन के लिए बॉलीवुड के कई बड़े बड़े सितारे वहां पहुंचे थे। उसके अलावा फैंस भी बहुत बड़ी तादाद में उनको आखिरी विदाई देने के लिए उनके अंतिम सफर में शामिल हुए थे। next nine spiritual की रिपोर्ट।